हेलो दोस्तों, welcome to Israfil study channel. दोस्तों आज मैं आप सभी को त्रिकोणमिति के महत्वपूर्ण सूत्र बताने वाला हूँ, सी डी फार्मूला, जो आपके class 11 के लिए बहुत ही मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों सी डी फार्मूला पढ़ने से पहले हम ए बी फार्मूला के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि दोस्तों हम ए बी फार्मूला से ही सी डी फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ए बी फार्मूला का मतलब ये होता है कि हम अगर साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को प्लस करेंगे यानी सम करेंगे तो जो हमारा जो रिजल्ट आएगा ना वो हमारा ए बी फार्मूला कहलाएगा। इसी तरह दोस्तों अगर हम साइन ए प्लस बी और ए माइनस बी को हम माइनस करेंगे तो वो भी हमारा दोस्तों क्या होगा, ए बी फार्मूला होगा। इसी तरह दोस्तों कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी को हम प्लस और माइनस करेंगे तो जो हमारा जो रिजल्ट आएगा ना वो हमारा ए बी फार्मूला होगा। तो दोस्तों हमारा जो यहाँ से जो ए बी फार्मूला आएगा ना उसी फार्मूला से हम सी डी फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को जोड़ने पर जो हमारा रिजल्ट आता है ना उसे हम लिखेंगे। अगर हम साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को जोड़ेंगे ना तो दोस्तों ये हो जाएगा दो साइन ए गुने कॉस ए। आप साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी का फार्मूला लगाकर चेक भी कर सकते हैं। मैं आपको सिर्फ यहाँ इसका रिजल्ट बता रहा हूँ। अगर आप इसका प्रूफ देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। दूसरा देखिए दोस्तों, अगर हम साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को माइनस करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा दोस्तों वो आएगा दो कॉस ए, दोस्तों ये बी होगा, गुने साइन बी। ठीक है दोस्तों, अगर हम साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को माइनस करेंगे तब हमारा रिजल्ट जो आएगा वो दो कॉस गुने साइन बी होगा। अब देखिए दोस्तों, अगर हम कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी को प्लस करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा दोस्तों वो आएगा दो कॉस ए गुने कॉस बी। ठीक है दोस्तों, तीसरा देखिए दोस्तों, अगर हम कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी को अगर हम माइनस करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा दोस्तों वो आएगा माइनस दो साइन ए गुने साइन बी। तो दोस्तों ये होता है हमारा ए बी फार्मूला। तो दोस्तों इसी ए बी फार्मूला से हम सी डी फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ देखिए ए प्लस बी की जगह सी है और ए माइनस बी की जगह डी है। तो दोस्तों sine C plus sine D का फार्मूला होगा दो, यहाँ क्या है दोस्तों साइन है ना, तो साइन लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों ये हो जाएगा सी प्लस डी बट्टा दो गुने कॉस सी माइनस डी बट्टा दो। तो दोस्तों sine C plus sine D का फार्मूला हो गया दो गुने साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने कॉस सी माइनस डी बट्टा दो। तो दोस्तों ये हो गया sine C plus sine D का फार्मूला। दूसरा फार्मूला देखिए दोस्तों sine C minus sine D. तो दोस्तों यहाँ देखिए हमने साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को माइनस किया, क्या हुआ दोस्तों यहाँ दो कॉस ए गुने साइन बी हुआ। तो दोस्तों यहाँ हो जाएगा सी डी के रूप में दो कॉस सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन सी माइनस डी बट्टा दो। यहाँ क्या है दोस्तों दो कॉस गुने साइन बी, दो कॉस गुने साइन बी, एंगल की जगह सिर्फ सी प्लस डी बट्टा दो और सी माइनस डी बट्टा दो है। तो इसी फार्मूला से ये सी डी फार्मूला क्रिएट हुआ है, सिर्फ ए और बी की जगह सी प्लस डी बट्टा दो और सी माइनस डी बट्टा दो है। तीसरा फार्मूला देखिए दोस्तों cos C plus cos D. तो दोस्तों यहाँ देखिए हमने कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी को प्लस किया था, तो दोस्तों क्या हुआ दो कॉस ए गुने कॉस बी। तो दोस्तों यहाँ भी होगा दो कॉस सी प्लस डी बट्टा दो गुने कॉस सी माइनस डी बट्टा दो। ठीक दोस्तों, अब चौथा फार्मूला देखिए दोस्तों cos C minus cos D. तो दोस्तों जब हमने कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी को माइनस किया तो दोस्तों क्या हुआ माइनस दो साइन ए गुने साइन बी। तो दोस्तों यहाँ भी क्या होगा, यहाँ होगा दो साइन, यहाँ ए है ना तो ए की जगह दोस्तों होगा सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन बी की जगह दोस्तों होगा सी माइनस डी बट्टा दो। दोस्तों हम cos C minus cos D बराबर एक और फार्मूला लिख सकते हैं जो है दोस्तों दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन डी माइनस सी बट्टा दो। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि cos C minus cos D बराबर हम दो फार्मूला लिख सकते हैं। एक फार्मूला लिख सकते हैं हम माइनस दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन सी माइनस डी बट्टा दो, या दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन डी माइनस सी बट्टा दो। तो दोस्तों ये हमारा सी डी फार्मूला। एक बार और देखिए दोस्तों, हमारा C D formula sine C plus sine D बराबर दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने कॉस सी माइनस डी बट्टा दो। दूसरा दोस्तों sine C minus sine D, तो दोस्तों ये होता है दो कॉस सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन सी माइनस डी बट्टा दो। तीसरा देखिए दोस्तों cos C plus cos D, तो दोस्तों ये बराबर होता है दो कॉस सी प्लस डी बट्टा दो गुने कॉस सी माइनस डी बट्टा दो। चौथा देखिए दोस्तों cos C minus cos D बराबर होता है माइनस दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन सी माइनस डी बट्टा दो या दो साइन सी प्लस डी बट्टा दो गुने साइन डी माइनस सी बट्टा दो। दोस्तों अगर आप इन सभी फार्मूला का प्रूफ देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। अब दोस्तों यहाँ देखिए, मैंने आपको क्या बोला दोस्तों कि हम इस ए बी फार्मूला के मदद से ही सी डी फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कैसे, तो आप यहाँ देखिए दोस्तों, जब हमने साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को प्लस किया तो दोस्तों क्या हुआ, दो साइन ए गुने कॉस बी हुआ। तो दोस्तों यहाँ देखिए, ये जो ए प्लस बी और ए माइनस बी है ना, तो दोस्तों हम लिखेंगे कि ए प्लस बी बराबर हम सी मानेंगे और ए माइनस बी बराबर हम डी मानेंगे, हमने माना। ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, अगर हम इस दोनों को जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तों, प्लस बी और ये माइनस बी कैंसिल हो जाएगा, ए प्लस ए जोड़ेंगे दोस्तों दो ए बराबर, यहाँ भी जोड़ेंगे दोस्तों क्योंकि दोस्तों हम यहाँ प्लस कर रहे हैं तो सी प्लस डी हो जाएगा। तो दोस्तों अगर हम यहाँ से ए का मान निकालें तो दोस्तों क्या होगा, ए बराबर सी प्लस डी बट्टा दो होगा कि नहीं दोस्तों। तो दोस्तों हम ए प्लस बी की जगह हम क्या रखेंगे, सी रखेंगे, क्योंकि दोस्तों हमने ए प्लस बी बराबर सी माना है और ए माइनस बी बराबर हमने डी माना है। तो दोस्तों इस तरह ये sine C plus sine D हुआ है, यानी दोस्तों यहाँ साइन है तो साइन अपने जगह पर ही है, हमने ए प्लस बी बराबर हमने सी माना तो यहाँ सी लिख दिया, plus sine A minus B तो साइन हो गया और ए माइनस बी की जगह हमने दोस्तों क्या माना है, डी। तो दोस्तों इस तरह ये हो गया sine C plus sine D. यहाँ ए बी में जो फार्मूला है ये दो साइन ए गुने कॉस बी है। तो दोस्तों अब यहाँ देखिए, यहाँ ए है ना, तो ए बराबर हम सी प्लस डी बट्टा दो लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए हमने sine C plus sine D में साइन ए की जगह सी प्लस डी बट्टा दो लिख दिया। कहाँ से दोस्तों, तो यहाँ से हमने यहाँ से ए बराबर सी प्लस डी बट्टा दो निकाला है। अब देखिए दोस्तों ये सी माइनस डी बट्टा दो कैसे हुआ है। अब देखिए दोस्तों, हमने माना है दोस्तों कि ए प्लस बी बराबर सी और ए माइनस बी बराबर डी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर हम इसे माइनस करेंगे तो दोस्तों ये क्या होगा, माइनस होगा और ये प्लस होगा और ये माइनस होगा। ठीक है दोस्तों, हमने यहाँ माइनस कर दिया। दोस्तों क्या होगा, ये प्लस प्लस ए और ये माइनस ए कैंसिल हो जाएगा। तो दोस्तों प्लस बी प्लस बी जोड़ेंगे दो बी बराबर, हम यहाँ क्या करें दोस्तों, माइनस करें तो सी में से हम क्या करें दोस्तों, माइनस डी करेंगे। तो दोस्तों बी बराबर क्या होगा, सी माइनस डी बट्टा दो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस तरह ए बराबर सी प्लस डी बट्टा दो और बी बराबर सी माइनस डी बट्टा दो हुआ। तो दोस्तों इसलिए हमने कॉस बी की जगह सी माइनस डी बट्टा दो लिख दिया। कहाँ से दोस्तों, तो यहाँ से। तो दोस्तों इस तरह C D formula A B formula से क्रिएट हुआ है। तो दोस्तों ये था सी डी फार्मूला का कॉन्सेप्ट, आपको ये पता होना चाहिए। सी प्लस डी बट्टा दो और सी माइनस डी बट्टा दो कहाँ से आया, और आपको कौन से पता हो गया ना तो आप आसानी से सी डी फार्मूला को याद रख सकते हैं। हमने ए बी फार्मूला में ए प्लस बी और ए माइनस बी है ना, हमने इसके बराबर सी और डी माना, तो इसे हमने प्लस किया उसके बाद माइनस किया तो क्या हुआ दोस्तों, सी प्लस डी बट्टा दो और सी माइनस डी बट्टा दो हुआ। तो दोस्तों ये था हमारा सी डी फार्मूला जो हमारे class 11 के लिए बहुत यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये सभी फार्मूला हमारे class 11 के लिए बहुत ही यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसे आप ज़रूर याद रखिए। आप इसे भी याद रखिए दोस्तों, साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को हम प्लस करेंगे तो दोस्तों क्या होगा, दो साइन ए गुने कॉस बी। इसी के आधार पर हम सी डी फार्मूला खुद से क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं आपके लिए इसी तरह का वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।